हाँ स्टूडेंट, हम पढ़ रहे थे अपने क्लास बारह का जो टॉपिक है, नया टॉपिक हमने स्टार्ट किया था परिसंचरण, और उसमें हमने कुछ बेसिक उसका जो सामान्य परिचय पढ़ा था, परिसंचरण क्या है, क्यों ज़रूरत है, कौन से कितने प्रकार का होता है, क्या क्या होता है। तो लास्ट में हमने हम यहाँ पर आ गए थे रक्त परिसंचरण में। कहाँ गए थे? रक्त परिसंचरण में। रक्त परिसंचरण जो तंत्र है उसके लास्ट में पहुँच गए थे कि इसका मतलब क्या होता है कि रक्त के माध्यम से, रक्त के माध्यम से जितने भी पोषक पदार्थ है, ऑक्सीजन है, अपशिष्ट पदार्थ है, उनका शरीर में परिवहन किया जाता है। अब इस रक्त परिसंचरण तंत्र में क्या क्या होता है? एक तो हृदय होता है, एक स्वयं रक्त होता है। रक्त किसमें बहता है? रक्त वाहिनियों में बहता है। तो हमने ये भी कहा था कि जरूरी नहीं हो सभी में हृदय पाया जाए। तो जो विकसित प्राणी है, जिनका शरीर है बहुत ज़्यादा विकसित है और जटिलता आ गई है, तो उनमें रक्त को पूरे शरीर में भेजने के लिए हृदय पाया जाता है। जबकि हमने कहा था कि नेरीज और एम्फियोक्सस जैसे ऐसे जीव है एनेलिडा का, और जो कोडेट प्राणी एम्फियोक्सस, उसमें हृदय नहीं पाया जाता है, फिर भी उनमें रक्त है वो पूरे शरीर में पहुंचता रहता है। तो उसका कारण क्या है कि उसमें जो उनकी जो अंग है या उनके शरीर का जो दबाव है उसके कारण से रक्त है वो शरीर में वितरित होता रहता है। और चूँकि उनकी जो शरीर का आकार है वो बहुत कम होता है, इसलिए बड़े आकार के प्राणियों में ये संभव नहीं है कि रक्त अपने आप परिवहन कर सके, तो उसको पंप करने के लिए हृदय पाया जाता है। रक्त होता है, रक्त किसमें बहता है? वाहिनियों में। अब ये ज़रूरी नहीं है कि रक्त पूरी तरह से बंद वाहिनियों में भी बहे, कहीं पर खुला भी बहता है क्या? तो उस आधार पर देखो हमारे रक्त परिसंचरण को, जो रक्त परिसंचरण तंत्र है उसको दो भागों, दो प्रकार है उसके, दो प्रकार होते हैं। हमारे रक्त परिसंचरण तंत्र के कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार। तो अपन उसको पढ़ेंगे। देखो तो इसको अपन इस तरह से पढ़ लेते हैं कि डिवाइडेशन करके। देखो एक प्रकार होता है खुला प्रकार, रक्त परिसंचरण का खुला प्रकार जिसको अपन कहेंगे ओपन टाइप का, और दूसरा होगा बंद प्रकार का जिसको हम कहेंगे close type, close type blood circulation. खुला क्या होता है? देखो जैसे हम एक आपको एक चित्र बना के बताएं, ये हमारा हृदय है, मान लीजिए आप, ये हार्ट है, हृदय से रक्तवाहिनी आ रही है, ये आ गई, और ये है हमारा शरीर, जैसे किसी जीव का अपना शरीर मान लीजिए, ये शरीर है, और ये रक्त को वापस ले जाने के लिए इसमें है शिराएं। तो ये तो है हम मान लें कि धमनी, और ये है सीरा। अब धमनी से रक्त है वो हृदय ने पंप किया और धमनी के द्वारा रक्त है वो इस शरीर के अंदर, बॉडी के अंदर आ गया। ये हमारा शरीर, जो है। अब इसमें क्या होता है, जैसे धमनी आई, ये भी शरीर के अंदर होती है, जैसे कोशिकाएं मान लो आप अंग या ऊतक है इसके शरीर के अंदर, तो यहाँ से रक्त आया और ये रक्त है। अब यहाँ पर जैसे ही रक्त है वो अंगों में या शरीर की बॉडी में प्रवेश करता है तो अंगों या ऊतकों के बीच में जब रक्त है वो ऊतकों में जाकर खुला बहने लगता है, यहाँ पर खुला बहने लगा, देखो इस तरह से बहने लगा और इन ऊतकों के बीच बीच में, कोशिकाओं के बीच बीच में जाकर बहने लगा, तो ये बहेगा, मतलब इनके बीच में कोई जगह होगी तब ये बहेगा। तो इनके बीच में कुछ जगह होती है, खाली जगह होती है, गुहा होती है, इन गुहा को हम कहते हैं रक्त गुहा। क्या कहेंगे? रक्त गुहा, या उसको हम कहेंगे हीमोसील। हीमोसील। तो इन रक्त गुहा में ये खुला अंदर खुला बहकर फिर इकट्ठा होकर वापस शिरा के अंदर आ जाता है। तो ये क्या होता है कि जब रक्त पूरी तरह से बंद वाहिनियों में नहीं बहता है और शरीर के ऊतकों में जाकर खुले रूप से बहता है, खुले स्थानों पर बहता है, रक्त गुहाओं में बहता है, फिर वापस इकट्ठा होकर शिरा के माध्यम से फिर हृदय में जाता है, फिर हृदय पंप करके शरीर में पहुंचाता है और फिर शरीर में खुले रूप से रक्त बहता है। तो इसका मतलब है ये जो कोशिका या ऊतक है तो ये ब्लड से बिल्कुल भर, मतलब नहा लेते हैं, इस तरह से अपन कहेंगे। इसके चारों ओर ब्लड इकट्ठा हो जाता है और उस ब्लड में जो ऑक्सीजन और पोषक पदार्थ होते हैं तो ये कोशिकाएं ऊतक है उसको चयनात्मक पारगम्यता के आधार पर उसको अंदर ले लेती है और अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकाल देती है। अपशिष्ट पदार्थ पुनः रक्त के साथ मिलकर हृदय में पहुंच जाते हैं और उनको उनको तुरंत उनको फेफड़ों के द्वारा उत्सर्जित कर दिया जाता है या गुर्दे के द्वारा उनको उत्सर्जित कर दिया जाता है। और जो उपयोगी पदार्थ होते हैं उनको कोशिकाएं ऊतक है वो परासरण क्रिया द्वारा ग्रहण कर लेती है। तो हमें ये चित्र ये स्पष्ट कर रहा है कि यहाँ पर शरीर के अंदर रक्त है वो पूरी तरह से बंद वाहिनियों में न बहकर कुछ स्थानों पर खुला बहता है, तो उसे हम इस कारण हम इसको क्या कह रहे हैं, खुला प्रकार का कह रहे हैं या ओपन टाइप का कह रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ अपन देखें कि मान लीजिए ये हार्ट है और यहाँ से रक्त है वो धमनी के द्वारा आया और इस तरह से पहुँच रहा है शरीर में और वापस जा रहा है इस शिरा के द्वारा और आ रहा है इस धमनी के द्वारा, ये रक्त आ गया। अब ये कोशिकाएं हैं, तो अभी इनके अंदर क्या होता है कि यहाँ पर जैसे धमनी प्रवेश करती है तो ये धमनी है वो छोटी-छोटी शाखाओं में बट जाती है, इस तरह से छोटी-छोटी शाखाओं में बटी रहती है इस तरह से, मतलब रक्त है वो खुला नहीं बहेगा, इस तरह से छोटी-छोटी शाखाएं रहेगी और वो शाखाओं के उन छोटी-छोटी शाखाओं में ये रक्त बहेगा, देखो इस तरह से।
तो मतलब हम कह रहे हैं कि कभी भी खुला नहीं बहेगा। तो इन कोशिकाओं के चार, ये जो रक्त है वो इन बंद वाहिनियों में बहेगा, खुला नहीं बहेगा। तब हम इसे कह देंगे क्लोज टाइप का। देखो बंद प्रकार का, ये आगे इनके कोशिकाओं के चारों ओर भी बंद वाहिनियों में बहता है, इसमें केशिकाओं का जाल है। तो जैसे ये कोशिका इन रक्त नलिकाओं के संपर्क में रहती है तो यहाँ से ऑक्सीजन और पोषक पदार्थ इन कोशिकाओं में पहुँच जाते हैं और अपशिष्ट पदार्थ है वापस इन केशिकाओं में डाल दिए जाते हैं। तो अंतर इतना ही है कि यहाँ पर जो रक्त है वो खुले तरह से नहीं बहा है, मतलब बंद कोशिकाओं के बीच में, ऊतकों के बीच में भी बंद वाहिनियों में बह रहा है, तब इसे हम कहेंगे बंद प्रकार का परिसंचरण। <clears throat> तो देखो इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, तो इसको अगर हम देखें तो पहला लिख सकते हैं कि रक्त है वो खुले स्थानों से होकर बहता है, होकर बहता है। <clears throat> ऐसे स्थानों को, ऐसे स्थानों को देखो एक नाम और है इसका, ऐसे स्थानों को साइनस भी कहते हैं। साइनस का मतलब एक जगह होती है, या इसको हम एक सिंगल लें तो इसको लेक्यूनी भी कहते हैं, लेक्यूनी कहते हैं। ठीक है, खुले स्थानों पर बहता है जिन्हें हम इनको साइनस या लेक्यूनी कहते हैं। तो और इसमें क्या हो सकता है कि रक्त है वो बंद रक्त वाहिनियों में एक बंद तंत्र के रूप में बहता है, मतलब खुला नहीं बहेगा, बंद रक्त वाहिनियों में एक बंद तंत्र की तरह बहेगा, कभी भी खुला नहीं, कहीं पर भी वो रक्त है वो खुला नहीं बहेगा। और जबकि इसमें क्या होता है कि रक्त खुले में होकर बहता है, उन जगहों को, उन स्थानों को क्या कहते हैं, साइनस या लेक्यूनी। अभी ये भी कह सकते हैं कि ये सभी जो खुले स्थान है, खुले स्थान, इन सभी खुले स्थानों या इनको अपन कहते हैं अवकाश या खाली जगह होती है, अवकाशों को सामूहिक रूप से, इनको सबको क्या कह देंगे, सामूहिक रूप से रक्त गुहा कह देंगे। हम कह देंगे कि रक्त गुहा होती है, रक्त गुहा या हीमोसील कहते हैं। मतलब एक जगह को तो कह देंगे, जैसे मान लो दो ये कोशिकाएं हैं तो इनके बीच में ये जगह है, तो इनको हम कह देंगे कि ये लेकुनी है या साइनस है। लेकिन पूरे, पूरे एक शरीर में पूरी जो ये अवकाश है, इनको सबको मिलाकर हमने क्या कह देंगे कि इनमें रक्त गुहा पाई जाती है। तो हम नॉर्मली ये कह देते हैं। दूसरा देखो, रक्त है वो प्रवाह है, रक्त का प्रवाह है वो धीमा होता है।
क्यों होगा धीमा? क्योंकि जब ये खुले बहेगा तो आराम से इन कोशिकाओं के चारों ओर धीरे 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 टकरा कर बहेगा, इनमें अवरोध भी आएगा बीच में रक्त के बहाव में, क्योंकि कोशिकाएं ऊतक पाई जाती है तो बहुत ही धीरे धीरे गति से बहेगा। जबकि देखो ये बंद वाहिनियों में बहता है तो बहुत तेज़ तरीके से बहकर निकल जाता है। तो इसमें जो रक्त का प्रवाह है वो प्रवाह है वो तेज़ गति से होता है। इसका दूसरा अंतर ये है, तेज़ गति से होता है। क्यों होता है? क्योंकि ये बंद रक्त वाहिनियों में बहता है। ये जो रक्त प्रवाह है वो धीमा होता है, जबकि इसमें प्रवाह है वो तेज़ गति से होता है। क्यों हो रहा है? क्योंकि देखो कोशिकाएं बीच बीच में इसमें अवरोध आएगा तो ये धीरे धीरे इनके चारों ओर बहेगा तो खुला बहेगा, खुला बहेगा तो धीरे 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 बहेगा। तीसरा अंतर क्या हो सकता है? देखो रक्त दाब, रक्त दाब भी बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, क्योंकि इसमें रक्त दाब बहुत कम होगा तो धीरे धीरे रक्त बहेगा तो इसमें रक्त दाब भी बहुत कम होगा। जबकि इसके अंदर जो होता है वो अधिक रक्त दाब होता है, रक्त दाब होता है। चौथा इसमें देख लेते हैं अपन, देखो इसमें जितने भी आंतरिक अंग है, आंतरिक चाहे वो ऊतक हो चाहे अंग हो, है ना, वो रक्त से प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का मतलब होता है डायरेक्ट, डायरेक्ट संपर्क में होते हैं। ये तो हम चित्र में देख रहे हैं कि ये देखो इन कोशिकाओं ऊतकों के चारों ओर ये रक्त है वो बिल्कुल इकट्ठा हो गया, मतलब इसके अंदर डूब जाते हैं, रक्त के अंदर ये डूबे हुए रहते हैं। इस तरह से आप देखो इसको, ये पूरी तरह से नहा लेते हैं रक्त से। तो हम ये कह रहे हैं कि ये आंतरिक ऊतक है या जो अंग है वो रक्त के प्रत्यक्ष संपर्क में होते हैं, जबकि इसमें क्या होता है, आंतरिक अंग रक्त से प्रत्यक्ष संपर्क में नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि ये बंद वाहिनियों में रक्त बहता है, ठीक है। और आंतरिक अंग रक्त के प्रत्यक्ष संपर्क में क्यों नहीं रहते हैं? क्योंकि रक्त बंद वाहिनियों में बहता है। अब बात आती है, देखो इसमें रक्त गुहा पाई जा रही है, रक्त गुहा पाई, रक्त गुहा पाई जाती है जो रक्त से भरी होती है, रक्त से भरी होती है। इसमें रक्त गुहा क्यों पाई जाती है? क्योंकि रक्त खुला बहता है, इसलिए खुला तभी बहेगा जब रक्त गुहा होगी। अगर गुहा ही नहीं होगी तो रक्त खुला नहीं बहेगा, इसलिए रक्त गुहा होती है जो रक्त से भरी रहती है। इसमें रक्त गुहा की कोई आवश्यकता नहीं है, इसलिए रक्त गुहा इसमें क्या होती है, एब्सेंट होती है, क्योंकि जरूरत ही नहीं है, क्योंकि रक्त है वो बंद वाहिनियों में बह रहा है तो रक्त गुहा की जरूरत ही नहीं है हमें। अगला इसमें क्या हो सकता है इसका, हाँ, बस यही है कि ये जो खुला प्रकार का है, ये जो अल्प विकसित प्राणी है या कम विकसित प्राणियों में ऐसा होता है या छोटे आकार के प्राणियों में होता है, जबकि ये अधिक विकसित प्राणियों के अंदर ऐसा पाया जाता है। वो लास्ट में हम दे, ले, देख लेते हैं इसके उदाहरण कि ये किस किस में मिलता है, तो उदाहरण याद रखिएगा। ये देखो आर्थ्रोपोडा जो है, कीड़े मकोड़ों का जो सबसे बड़ा जंतु संघ है ना, नौ लाख स्पीसीज उसके अंदर पाया जाता है आर्थ्रोपोडा, जिसके सभी प्रकार के कीड़े मकोड़े आते हैं उसके अंदर। एक है इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा जिनकी त्वचा पर कांटे जैसी संरचनाएं होती है। और एक मोलस्का, देखो मोलस्का जो जिसके अंदर हम जैसे घोंघा आता है या ओइस्टर आता है, है ना, आते हैं ओइस्टर अपन पढ़ते हैं वर्गीकरण में। तो आर्थ्रोपोडा, इकाइनोडर्मेटा और मोलस्का संघ के प्राणियों में ओपन टाइप का ब्लड सर्कुलेशन पाया जाता है। जबकि देखो इसमें इम्पोर्टेंट जो उदाहरण है वो कौन-कौन से हैं, सबसे महत्वपूर्ण देखो एनेलिडा। एनेलिडा मतलब आप केचुआ जो पढ़ते हो, केच केचुए जो किसान का मित्र होता है, ऐसे लंबा सा जो जीव होता है, उसमें बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र होता है। इसके अलावा कुछ मोलस्का, देखो ये याद रखिएगा, ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाएगा। कुछ मोलस्का जैसे इसका एक वर्ग है, जैसे इसका एक वर्ग है सीफेलोपोडा, सीफेलोपोडा, इसके सदस्य, सीफेलोपोडा के जो सदस्य होते हैं ना, ध्यान रखिएगा, मोलस्का का कौन सा वर्ग है जिसमें बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र होता है, तो वो सिफेलोपोडा है। ये कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। और जितने भी कोडेट्स होते हैं, कोडेटा समूह के प्राणी, संघ के प्राणी, उनमें बंद प्रकार का होता है। कोडेटा में कौन हो जाता है, हम मानव हो जाते हैं, तो मानव में कौन सा होता है, बंद प्रकार के परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। तो आज के हमने इस वीडियो में हमने जो रक्त परिसंचरण उसके प्रकार के बारे में उनका डिफरेंस देखा है कि किस तरह का होता है। तो हम अपने ये फल देख लिया होगा और आपके समझ में आएगा कि एक तो खुले प्रकार का होता है और एक बंद प्रकार का होता है। खुले प्रकार का मतलब है रक्त है वो शरीर में अंदर जाकर ऊतकों या अंगों के बीच में खुले रूप से बहता है। खुले रूप से तब बहेगा जब इनके बीच में जगह होगी, खुला स्थान होगा, और खुले स्थान को अपन ल्यूकिनिया साइनस कहते हैं। और इन सभी खुले स्थानों को हमें रक्त गुहा कह देंगे। तो अपन बॉडी को पूरे में कह देंगे कि रक्त गुहा होती है, जबकि ऐसा हमारे अंदर नहीं है। बंद वाहिनियों में जब रक्त बहता है तब हम कहेंगे कि ये बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र है, कहीं पर भी खुला रक्त नहीं बहेगा, बंद रक्त वाहिनियों में बहेगा हमेशा। अब ये क्या होता है कि जैसे इस कोशिकाएं होती है ना, इन ये जो रक्तवाहिनी होती है अंदर जाकर ये केशिकाएं होती है, तो इन केशिकाओं के संपर्क में होती है और इनकी जो झिल्लियों में ऑक्सीजन और भोज्य पदार्थों का, अपशिष्ट पदार्थों का आदान प्रदान कर लिया जाता है। तो इस तरह से आज हमने देखा, इसको नोट कर लेना आप।
ये हमारा पहला अंतर, ये दूसरा अंतर, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और लास्ट के हमने कुछ उदाहरण देखे थे, उदाहरण भी महत्वपूर्ण है। खुले प्रकार में तो आर्थ्रोपोडा, इकाइनोडर्मेटा और मोलस्का संघ का प्राणी है, जबकि जो बंद प्रकार परिसंचरण है वो एक तो एनेलिडा केचुआ में मिलेगा, कुछ मोलस्का वर्ग के जो प्राणी है सिपिलोपोडा, ये भी महत्वपूर्ण है। देखो अधिकांश मोलस्का में खुला है, लेकिन सिपिलोपोडा वर्ग के सदस्यों में बंद प्रकार का होता है। और को जितने भी कोडेट्स हैं, जैसे मानव का कोडेट है तो उसमें भी बंद प्रकार का परिसंचरण पाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा। ये इस तरह का है। धमनी धमनी को आपको पता ही है कि धमनी है वो शुद्ध रक्त लेके आती है, जबकि शिरा है वो अशुद्ध रक्त लेके जाती है किधर से, शरीर से आपके हृदय की ओर। और धमनी होती है वो हृदय से शरीर की ओर शुद्ध रक्त की सप्लाई करती है। और ये जैसे शुद्ध रक्त इसमें आ रहा है, ये अशुद्ध रक्त वापस जा रहा है, और अंदर जो ये जाल बन रहा है, ये इस ये जाल बन रहा है केशिकाओं का, इसको हम क्या कहते हैं, केशिकाएँ। तो केशिकाओं का जाल बन रहा है।